Welcome back to Dream Classes और आज मैं फिर से हाजिर हूँ आप सभी के सामने फिजिक्स का LIVE TEST लेकर, ठीक है। दो दिन से LIVE TEST नहीं हो रहा था फिजिक्स का और बच्चे काफ़ी, ठीक है, काफ़ी दिनों से नाराज़ थे, बोल रहे थे सर क्यों नहीं टेस्ट ले रहे हो, तो काफ़ी बिजी थे हम। और चलिए आज फिर से हम आपको फिजिक्स का आठवां LIVE TEST, ठीक है, और बोर्ड की परीक्षा धीरे धीरे नज़दीक आती गई, आती आ रही है सॉरी, और दिल की धड़कनें तेज हो रही है। और उसके साथ साथ आपके साथ राहुल सर मौजूद हैं जो आपको फिजिक्स का LIVE TEST लेने वाले हैं, जिससे आप आकलन कर सकते हो कि आपने बोर्ड में कितनी पढ़ाई की है। और कल आपका फिजिक्स का, केमिस्ट्री का LIVE TEST होगा इंग्लिश मीडियम में। जो बच्चे अंग्रेजी माध्यम में सीबीएसई से पढ़ाई कर रहे हैं वो भी हमारे LIVE TEST को JOIN कर सकते हैं। कल बिल्कुल हम आपके लिए LIVE TEST लेकर हाजिर हैं। और चलिए आज हम लोग फिजिक्स का लाइव का सॉरी PHYSICS LIVE TEST जो है वो आठवां LIVE TEST लेंगे और बहुत ही मज़ेदार होने वाला LIVE TEST। इस LIVE TEST का रूल जैसा कि बिल्कुल पिछले की LIVE TEST की तरह है कि आठ सॉरी तीस प्रश्न OBJECTIVE QUESTION रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न में चार विकल्प होगा, पंद्रह सेकेंड आपको एक विकल्प का चयन करने के लिए दिया जाएगा और किसी एक विकल्प का चयन करेंगे। और अगर अभी इन, इन तीस प्रश्नों में कम से कम तेईस से चौबीस नंबर अगर आप लेकर आ रहे हैं, पच्चीस नंबर, तो बिल्कुल। और जिस दिन परीक्षा रहेगी उसके दो दिन पहले से हम लोग फाइनल LIVE TEST लेंगे, एक दिन में चार LIVE TEST, ठीक है। और जो बोर्ड का पैटर्न है बयालीस OBJECTIVE QUESTION, उस आधार पर लेंगे और फिर वहाँ पर आप आकलन करिएगा कि आपने बयालीस में कितना बना है। हालांकि हमें बनाना तो बहुत कम ही होता है, आई थिंक 35 नहीं। चलिए शुरू करते हैं आज का LIVE TEST। उम्मीद है कि आज के LIVE TEST में हजार सैकड़ा से लेकर हजार की संख्या में भीड़ रहेगी। मतलब ये 600, 700, 800 वाला प्रोसेस ख़त्म करके थाउजेंड की ओर जो है वो बच्चे चलेंगे, ठीक है। बिल्कुल शेयर कर दीजिए हमारी वीडियो को, नीचे लाइक का बटन है दबा दीजिए ताकि इस LIVE TEST को हम जल्दी से जल्दी शुरू कर सकें। जल्दी से लाइक का बटन दबाइए, शेयर का बटन दबाइए, ठीक है। जल्दी से जल्दी से शेयर करिए जल्दी से सभी लोग, ताकि टेस्ट जल्दी से जल्दी हम लोग शुरू कर पाएँ, ठीक है। रेडी हैं आप लोग टेस्ट के लिए? बिल्कुल रेडी हैं। चलिए मैं देख पा रहा हूँ स्टूडेंट्स हमारे साथ धीरे धीरे जुड़ रहे हैं और ये काफ़ी अच्छी बात है कि आज ले, टेस्ट थोड़ा लेट से हो रहा है, पर फिर भी भीड़ में कोई कमी नहीं दिख रही है। भीड़ बिल्कुल प्रतिदिन की तरह आज भी आपका भीड़ उसी तरह से है और मैं काफ़ी हैप्पी हूँ, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज का LIVE TEST और उम्मीद है कि हर दिन से ज़्यादा आज भीड़ होगी। आज हमारे टेस्ट को आप लोग बिल्कुल शेयर करोगे, ठीक है। जल्दी से लाइव आ जाइए, जल्दी से। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल आपके फ़ोन के स्क्रीन, स्क्रीन पे कि विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा होती है।
विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा जो होगी वो क्या होगी, जल्दी से बताइए। विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा होगी। और बहुत ही मज़ेदार LIVE TEST है, मैं देख पा रहा हूँ बच्चे इसका आंसर बिल्कुल देना शुरू कर दिए हैं और काफ़ी अच्छी बात है, ठीक है। जल्दी से, हाँ, पहला सवाल फोन के स्क्रीन पर है। विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा होती है बी वेक्टर के समानांतर, ई वेक्टर के समानांतर, बी वेक्टर गुने ई वेक्टर के समानांतर या ई वेक्टर गुने बी वेक्टर के समानांतर। डी, सी और डी को ध्यान से देखकर ही आंसर दीजिए, ठीक है। ध्यान से देखकर ही इसका आंसर दीजिएगा कि क्या आंसर होगा। विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा क्या होगी? विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा ये बी वेक्टर के समानांतर, ई वेक्टर के समानांतर, वी वेक्टर गुने ई वेक्टर के समानांतर या ई वेक्टर गुने वी वेक्टर के समानांतर। चलिए, मैं देख पा रहा हूँ कि आंसर काफी गति में आ रहा है क्योंकि बच्चे धीरे धीरे हमारे साथ इस LIVE TEST में जुड़ रहे हैं और आज हजार क्रॉस करने वाला है जी। अब की बार थाउजेंड पार। आज एक लक्ष्य हमने रखा है कि आज हमारे LIVE TEST में वन थाउजेंड से अधिक बच्चे रहेंगे, ठीक है। ये एक उम्मीद है और इस उम्मीद को आप जरूर बरकरार रखिएगा, ठीक है। पहला आंसर काफ़ी समय हो गया, तो जो करेक्ट आंसर होगा स्टूडेंट, पहला क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा डी होगा, जैसा कि बच्चे सही सही आंसर दे रहे हैं, ई वेक्टर गुने बी वेक्टर के समानांतर। आज आपको 25 पार करना है, बिल्कुल LIVE TEST पूरा दीजिए और बिल्कुल देखते चलिएगा कि आज आपका 25 पार होता है नहीं। अगर नहीं होता है तो ये बहुत ही बैड न्यूज़ है आपके लिए, ठीक है। विथ ऑप्शन अगर आपको 25 नहीं क्रॉस हो रहा है, कम से कम 23, 22 तो बिल्कुल क्रॉस होना चाहिए 30 में, ठीक है। और जो बच्चे 2021 की तैयारी करेंगे, आपके भाई बहन छोटे भाई, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया अपने ऐप का। इस बार हम ऐप से पढ़ाएँगे जी, मतलब पीडीएफ डिलीट होने का, पीडीएफ खोने का कहीं कोई डर नहीं है। ऐप से पढ़िए, वो ऑटोमेटिकली पीडीएफ वहाँ पे रहेगा, आराम से वहाँ से पीडीएफ खोलिए, पढ़ते रहिए। और साथ में साथ हम लोग लेक्चर भी देने वाले हैं इस बार, हर एक टॉपिक का लेक्चर रहेगा, वो भी, भी बोर्ड पे, on screen board, white board, और उसके साथ साथ पीडीएफ, ठीक है। तो इस बार आप हमारे अपने भाई बहन को Dream Classes पे जुड़वा सकते हैं, प्ले स्टोर के Learning App पर। कोर्स हमने ऑलरेडी वहाँ पे लॉन्च कर दिया है, जल्दी जल्दी से करिए। पंद्रह मार्च सॉरी पंद्रह फरवरी तक उसकी फीस काफ़ी कम है, आप जल्दी जल्दी से उनको जुड़वा दीजिए, ठीक है। चलिए दूसरा सवाल, संचार व्यवस्था की तीन मूल इकाइयाँ। अगर जुड़वाना है तो प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर लीजिए Dream Classes का, ब्राउन कलर का लोगो होगा ऐप पे, ठीक है। जो लोगो यहाँ पर Dream Classes पे है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल, डाल दिया है, अभी तुरंत डाउनलोड करिए और कोर्स को परचेज करिए 2021 के लिए। मुझे पता है कि आपका तो 20 में बोर्ड है, लेकिन जो आपके भाई बहन या आपके मित्र हैं उनको आप परचेज करवा सकते हो, क्योंकि फीस बढ़ जाएगी 15 फरवरी से उसकी, ठीक है। संचार व्यवस्था की तीन मूल इकाइयाँ, जैसे ही आप कोर्स परचेज करिएगा सारा विंडो खुल जाएगा ए टू जेड, ठीक है। संचार व्यवस्था की तीन मूल इकाइयाँ। दूसरा क्वेश्चन, चार विकल्प, प्रेषित संचार चैनल, अभिग्राही और all A B C D. हालाँकि ये इतना हाईलाइटेड क्वेश्चन नहीं है, पर फिर भी हालाँकि इस क्वेश्चन को मुझे थोड़ा लेट से देना था, पर कोई बात नहीं, आप इसका आंसर दे सकते हो, ठीक है। बहुत अच्छा सवाल है ये। संचार व्यवस्था की तीन मूल इकाइयाँ, हालाँकि इसका आंसर बहुत कम बच्चे दे रहे हैं, पर फिर भी ठीक है, गति तो है जी बिल्कुल। स्क्रीन पे क्वेश्चन आया नहीं कि आंसर बच्चे देना शुरू कर देते हैं, ठीक है। स्क्रीन पे क्वेश्चन आया नहीं कि बच्चे इसका आंसर देना शुरू कर देते हैं। और संचार व्यवस्था की तीन मूल इकाइयाँ क्या है, क्वेश्चन नंबर दो का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑल होगा। प्रेषित संचार चैनल नहीं जी, ये चैनल होना चाहिए मेरे हिसाब से, अभिग्राही, ठीक है, ये सभी होगा इसका आंसर। तो क्वेश्चन नंबर दो का जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो, एक सेकंड एक सेकंड, दो है ना, एक सेकंड एक सेकंड रुक जाइएगा, मुझे डाउट लग रहा है थोड़ा सा, एक सेकंड एक सेकंड, संचार व्यवस्था है ना, रुकिएगा, wait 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 wait, ठीक है। दो नंबर क्वेश्चन, हाँ ठीक है बिल्कुल ऑल आंसर होगा, मुझे लगा कुछ डाउट है, आ, नहीं ठीक है बिल्कुल। आ, संचार व्यवस्था की तीन मूल इकाइयाँ, ये डी आंसर होगा। दो का जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो हमारा डी होगा। और तीसरा सवाल आपके फोन के स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ठीक है, तीसरा सवाल जो आपके फोन के स्क्रीन पे दिख रहा है, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा। बहुत ही मजेदार सवाल है जी। करा यूएचएफ परिसर की आवृत्तियों का प्रसारण प्राय किसके माध्यम से होता है, किसके द्वारा होता है? जी बिल्कुल वही हो गया, किसके माध्यम से होता है या किसके द्वारा होता है, जल्दी से बताइएगा। तीसरा क्वेश्चन, चौथा जो क्वेश्चन है बहुत हाईलाइटेड है जी, पहले तीसरा का आंसर दे दो क्या होगा, फिर चौथा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका। यूएचएफ परिसर की आवृत्तियों का प्रसारण प्राय किसके द्वारा होता है, बहुत ही हाईलाइटेड क्वेश्चन ये हमारा, इंपॉर्टेंट, आप इसको कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, जल्दी से बताइएगा। तीसरा नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। मैं देख पा रहा हूँ बच्चे इसका धीरे धीरे आंसर दे रहे हैं, पर आप जो बच्चे नहीं दे रहे वो जल्दी से इसका आंसर देंगे कि क्या होगा इसका आंसर, सही आंसर, करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइएगा। चलिए मैं इसका आंसर बताऊं, मैं देख पा रहा हूँ बच्चे धीरे धीरे इसका आंसर दे रहे हैं तीन नंबर क्वेश्चन का, जस्ट वेट, ठीक है। तो तीन नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ये ए होगा, आकाश तरंगों द्वारा। यूएचएफ परिसर की आवृत्तियों का प्रसारण प्रायः किसके द्वारा होता है, आकाश तरंगों के द्वारा। बहुत अच्छा सवाल है। यूएचएफ परिसर की आवृत्तियों का प्रसारण प्रायः किसके द्वारा होता है, आकाश तरंगों के द्वारा। और इसी के साथ हम लोग चौथा सवाल आपके फोन के स्क्रीन पे रख रहे हैं, चौथा सवाल हम आपके फोन के स्क्रीन पे रख रहे हैं और जल्दी से बताइएगा क्या स्तर। बहुत अच्छा सवाल है, इसको वीवीआई वीवीआई करिएगा चौथा नंबर क्वेश्चन को, जल्दी से बताइएगा। सवाल दिखा हुआ है कि भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी तल से ऊंचाई क्या होगा, पैंसठ हज़ार नौ सौ तीस किलोमीटर, पैंतीस हज़ार नौ सौ तीस, पच्चीस हज़ार नौ सौ तीस या not N O T E. जल्दी से बताइएगा। चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पे दिख रहा होगा। भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी तल से ऊंचाई क्या होगा, क्वेश्चन नंबर चौथा, क्वेश्चन नंबर चौथा कि भू स्थिर उपग्रह की पृथ्वी तल से ऊंचाई, और आंसर मैं बोलूं, ready for the next question, यानी मैं इसका पहले आंसर बोल दूं, सॉरी, फिर आंसर, ये जो आंसर होगा ना ये डी होगा, क्योंकि कभी-कभी आपको छत्तीस हजार भी दे देगा जी, ठीक है, याद रखिएगा। तो भू स्थिर उपग्रह की पृथ्वी तल से ऊंचाई पैंतीस हजार नौ सौ तीस इस क्वेश्चन के हिसाब से होगा, लेकिन कभी-कभी आपको छत्तीस हजार किलोमीटर भी देगा, तो ध्यान से देखिएगा कि ऑप्शन क्या दिया हुआ है, पैंतीस हजार नौ सौ तीस दिया हुआ है या छत्तीस हजार है, दोनों में से कोई एक ही रहेगा, ठीक है। तो छत्तीस हजार मानकर चलते हैं एवरेज। चलिए अगला सवाल आपके फोन के स्क्रीन पे हम रख रहे हैं कि इन्वर्टर गेट कहते हैं, इन्वर्टर गेट किसको कहेंगे, ए एन डी गेट को, एन ओ टी को, एन ए एन डी को या ओ आर गेट को। बहुत अच्छा सवाल है, इन्वर्टर गेट कहते हैं ए एन डी गेट को, एन ओ टी गेट को, एन ए एन डी को या ओ आर गेट को। पांचवा सवाल बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, इसको बी वी आई करेंगे इस बार हम लोग, ठीक है, इसको और इसको, इसको हम दोनों को हम जो है ना वी वी आई करेंगे, ठीक है। बहुत अच्छा सवाल है ये। इन्वर्टर गेट कहते हैं किसको कहेंगे, ए एन डी को कहेंगे, एन ओ टी को कहेंगे, एन ए एन डी को, को कहेंगे या ओ आर गेट को कहेंगे। इन्वर्टर गेट कहते हैं A N D, N O T, N A N D, O R. पांचवा नंबर सवाल, चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पे दिख रहा है। चलिए मैं बताऊं, रेडी फॉर द आंसर. हाँ जी, बहुत अच्छा लग रहा है, भीड़ भीड़ धीरे धीरे बढ़ रही है। ये थाउजेंड वाला कब आप लोग पूरा कर रहे हो हमारा ख्वाब? थाउजेंड बच्चे कब लाइव रहेंगे, इस ख्वाब को आप कब पूरा कर रहे हो? आज, कल, परसों, कब? आज कर दो तो मैं तो बिल्कुल खुश हो जाऊंगा आज। लास्ट लास्ट में एक हज़ार की भीड़ होनी चाहिए जी। और आज आपको इस टेस्ट के लास्ट में बताना है कि आपने तीस में कितना आंसर दिया है, ठीक है, तीस OBJECTIVE में कितना OBJECTIVE सही गया ये आपको बताना है आज। आज मैं लास्ट में रुकूंगा, ठीक है, वेट करूंगा, देखूंगा सबके व्हाट्सअप को, आई मीन सॉरी सबके एसएमएस को मैं चेक करूंगा LIVE TEST में किसने कितना बनाया है। तो इन्वर्टर गेट कहेंगे एनओटी को जी, बहुत अच्छा सवाल, पांचवा नंबर बी नंबर हमारा करेक्ट आंसर होगा। इन्वर्टर गेट कहते हैं एनओटी को। छठा नंबर क्वेश्चन, विद्युत फ्लक्स का एसआई मात्रक। विकल्प है volt per metre, volt metre, joule per coulomb, newton per coulomb. चार विकल्प। छठा क्वेश्चन फोन के स्क्रीन पे दिख रहा है, चयन कर दीजिए कौन सा आंसर इसका सही होगा, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। बहुत अच्छा सवाल है कि विद्युत फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या होगा, बहुत अच्छा सवाल है ये जी, बिल्कुल बहुत ही उम्दा सवाल है ये आपके एग्जाम के नज़रिए से अगर देखा जाए तो। चलिए मैं देख पा रहा हूँ आंसर बिल्कुल आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है कि आंसर काफ़ी भीड़ है इन आंसर में। चलिए मैं आंसर बताऊं, विद्युत फ्लक्स का, विद्युत फ्लक्स का एसआई मात्रक, तो करेक्ट आंसर होगा छह नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा जूल पर कूलाम्ब होगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, विद्युत फ्लक्स का एसआई मात्रक जूल पर कूलाम्ब होगा।
ठीक है, और सातवां नंबर क्वेश्चन आपके फ़ोन के स्क्रीन पे हम रखते हैं, इसको वीवीआई कर लीजिएगा इस बार, इस बार के बोर्ड के लिए वीवीआई क्वेश्चन, ठीक है। इस बार के लिए हमने इस क्वेश्चन को बीबीआई करा कि तीन संधारित्र जिसमें प्रत्येक की धारिता सी है, अगर हम इसे श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं तो उनका तुल्य धारिता क्या होगा। बीबीआई क्वेश्चन इस बार के लिए, और मैंने वीवीआई कर दिया तो समझ जाइएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है इस बार के बोर्ड के एग्जाम के लिए। तीन संधारित्र जिनकी प्रत्येक की धारिता सी है, श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो उनकी तुल्य धारिता क्या होगी। बहुत अच्छा सवाल है ये आपका क्वेश्चन नंबर सेवन का। तीन संधारित्र जिनमें प्रत्येक की धारिता, और इसका आंसर आना बिल्कुल शुरू भी हो गया, ठीक है, बिल्कुल। क्या होगा करेक्ट आंसर, जल्दी से बताइएगा, बहुत अच्छा सवाल है। चलिए मैं आंसर बताऊं, रेडी रेडी हो आप लोग? सातवां नंबर क्वेश्चन, इसका आंसर होगा सी बाई थ्री। जब उन्हें हम श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो उनकी तुल्य धारिता जो होगी डिवाइडेड बाई थ्री हो जाएगी, तो सी हमने मारी थी, मानी थी धारिता, तो आंसर जो हो जाएगा वो सी बाई थ्री होगा। चलिए अगला सवाल आपके फोन के स्क्रीन पर रखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठवां, विद्युत तीव्रता का एसआई मात्रक। बहुत अच्छा सवाल है, क्वेश्चन नंबर आठवां, चार विकल्प, और जल्दी करिए। Newton metre inverse, volt metre inverse, dyne centimetre to the power minus two और वोल्ट मीटर इनवर्स टू, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। चार विकल्प, क्वेश्चन नंबर आठवां, जल्दी से बताइएगा क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। बहुत ही उम्दा सवाल है ये जी, बहुत ही उम्दा सवाल है ये, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा करेक्ट आंसर। विद्युत फ्लक्स की तीव्रता, मैं देख पा रहा हूँ इसका आंसर बहुत गति में आ रहा है जी, बिल्कुल सही सही आंसर दे रहे हैं स्टूडेंट कि सर आठ का जो बी आंसर होगा वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है, और सही बात है, सही है, ये आपका आंसर बिल्कुल सही है। विद्युत तीव्रता का एसआई मात्रक वोल्ट मीटर इनवर्स है, यानी आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, वोल्ट पर मीटर। क्वेश्चन नंबर नाइन, और इसके लिए हम रुकेंगे नहीं क्योंकि ये क्वेश्चन दो LIVE TEST में आ चुका है और ये तीसरा LIVE TEST है, और बिल्कुल जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा। थोड़ा सा चेंज है जी पहले वाले क्वेश्चन से। करें चौसठ समान बूंदे प्रत्येक पाँच म्यू एफ धारिता रखते हैं, यदि ये बूंदें मिलकर एक बड़ा बूंद का निर्माण करते हैं तो बड़े बूंद की धारिता क्या होगी। चार mu F, four mu F, twenty five mu F, twenty या वन सिक्सटी फोर, जल्दी से बताइएगा। क्वेश्चन नंबर चौथा, सॉरी क्वेश्चन नंबर नवा, नौ नंबर क्वेश्चन है, चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पर, और सबको पता है क्योंकि ये क्वेश्चन बार-बार बोर्ड के एग्जाम में, I mean LIVE TEST में भी रिपीट हो रहा है, और ये इसको मैं मान रहा हूँ कि ये एग्जाम के लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको बीबीआई करिएगा student. Then correct answer C होगा ट्वेंटी म्यू एफ, और क्वेश्चन नंबर दसवां, आपके फोन के स्क्रीन पर कि परावैद्युत सामर्थ्य का एसआई मात्रक। चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पर बिल्कुल दिख रहा है और अभी तुरंत चयन करिए कि कौन सा आंसर हमारा सही होगा। परावैद्युत सामर्थ्य का एसआई मात्रक volt, volt metre, volt per metre, volt metre to the power two या वोल्ट मीटर पर स्क्वायर। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा हमारा। हाँ जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा परावैद्युत सामर्थ्य का एसआई मात्रक। तो हमारा करेक्ट आंसर जो दस का था वो हमारा सी था कि वोल्ट मीटर इनवर्स। ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है। और अब हम लोग आगे बढ़े, रेडी हो आप लोग? एक आध मोटिवेशनल शायरी भी होना चाहिए, नहीं? बिल्कुल लाएँगे एक शायरी। पहले आप इसका क्वेश्चन बता दीजिए कि विद्युत परिपथ की शक्ति होती है। बार बार ये क्वेश्चन हालाँकि रिपीट हो रहा है, मुझे अब इस क्वेश्चन पर लगाम लगाना है। ठीक है, फिलहाल इसका आंसर बता दीजिए विद्युत परिपथ की शक्ति। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, अगर जो बच्चे आपके भाई बहन या जो भी हैं, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे ऐप Dream Classes जो हम ऐप बनवाए हैं प्ले स्टोर पे, उसको डाउनलोड कर लीजिए फ़िलहाल। और वहाँ पे काफ़ी सारे कोर्सेज हमने लाया है और आप किसी भी कोर्स को JOIN कर सकते हैं। फीस आपको स्क्रीन पे लिखा हुआ रहेगा और सभी कोर्स का ड्यूरेशन एक साल, मतलब एक साल तक हम उसमें पढ़ पढ़ाएँगे। ठीक है, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा। चलिए ये भी क्वेश्चन बार बार टेस्ट में आ चुका है, इसलिए हम इस पर ज़्यादा डिस्कस करेंगे नहीं। वी स्क्वायर बाई आर, ठीक है, विद्युत परिपथ की शक्ति जो होगी वी स्क्वायर बाई आर होगी। और अब हम लोग क्वेश्चन नंबर बारह की ओर सीधे सीधे डिस्कस करते हैं, ठीक है, क्योंकि बारह नंबर क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है कि चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति होती है। चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति होती है समरूप, त्वरित, अपसरित और अवमंदित। जल्दी से बताइएगा, चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति होती है, चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति होती है। और क्वेश्चन नंबर बारहवां जो है इसका तुरंत आंसर दीजिएगा, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा। चलिए मैं देख पा रहा हूँ इसका करेक्ट आंसर बच्चे सही सही दे रहे हैं। करे चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति, जी हाँ बिल्कुल। मैं इस क्वेश्चन का जो बारह नंबर क्वेश्चन इसका आंसर मैं देना चाहूँगा कि चालक के अंदर जो इलेक्ट्रॉन की गति होगी वो होती है अपसरित होगी। जी बिल्कुल, बारह नंबर क्वेश्चन सी आंसर होगा करेक्ट आपका, ठीक है। बिल्कुल। अब हम लोग आगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर चलते हैं कि विद्युत वाहक बल की बीमा होती है। तो विद्युत वाहक बल की जो बीमा होगी बताइएगा क्या होगा।
जल्दी से बताइएगा। अच्छा, एक मोटिवेशनल शायरी मैं अपने लिए खुद लाया हूँ, ठीक है। ये जो शायरी है ना, मुझे एक मेरे स्टूडेंट ने भेजा था कि सर ये शायरी मैं आपके लिए, ठीक है, आपको डेडिकेट करता हूँ। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा था और ये मेरे फ़ोन में था, तो अभी मैंने अपना फ़ोन निकाला है, तो मुझे लगा कि ये शायरी मैं अपने स्टूडेंट के थ्रू, आई मीन जो मेरे स्टूडेंट ने मेरे लिए लिखा है, ठीक है, वो मैं आपको सुनाता हूँ, ठीक है। उन्होंने मेरे ऊपर कहा है कि चमक सूरज की नहीं आपके किरदार की है, चमक सूरज की नहीं आपके किरदार की है, खबर ये आसमां की नहीं अखबार की है। चमक सूरज की नहीं आपके किरदार की है, और खबर ये आसमां की नहीं अखबार की है। आप चले तो संग कारवां चले, ठीक है, आप चले तो आपके संग कारवां चले, और बात गुरूर की नहीं आपके एतबार की है, ठीक है। तो ये मुझे अच्छा लगा था, मेरे एक स्टूडेंट ने भेजा था, तो अगर आपको अच्छा लगा तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। बहुत अच्छा कहा इन्होंने कि चमक सूरज की नहीं आपके किरदार की है, खबर ये आसमां की नहीं अखबार की है। आप चलो तो आपके संग कारवां चले, बात गुरूर की नहीं आपके एतबार की है। और बहुत अच्छा कहना है, मैं तो बहुत आ, इनको थैंक यू बोलना चाहूँगा जिसने भी भेजा है, ठीक है। Question number thirteen, correct answer होगा D, I inverse M L square T inverse three. Question number तेरह का जो डी आंसर होगा I inverse M L square T inverse three. और इसी के साथ चौदहवा नंबर क्वेश्चन आपके फोन के स्क्रीन पर तुरंत हमने रख दिया कि विद्युत परिपथ के किसी बिंदु पर सभी धाराओं का बीज गणितीय योग क्या होता है, शून्य, अनंत, धनात्मक, ऋणात्मक। और ये क्वेश्चन काफी बार हो चुका है, मैं तुरंत आंसर बताने वाला हूं, बस आप अपनी फॉर्मेलिटी निभा दो कि विद्युत परिपथ के किसी बिंदु पर सभी धाराओं का बीज गणितीय योग्य क्या होगा। हाँ, आंसर आ रहा है, क्या होगा <laughs> जी बिल्कुल, हंसी आ रही है आज मुझे, बहुत बच्चे आंसर दे रहे गति में कि विद्युत परिपथ के किसी बिंदु पर सभी धाराओं का बीज गणितीय योग्य शून्य होगा, नोट कर लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हो गया, फिफ्टीन की ओर तुरंत चलेंगे कि विद्युत धारा एक है तो विद्युत धारा सदिश, अदिश, ए और बी दोनों none of these. Question number fifteen, विद्युत धारा कैसी राशि है? <coughs> सो सॉरी, बोलते बोलते जो है ना गला बिल्कुल <laughs> बस आपके लिए कर रहा हूँ नहीं। और देखते हैं कि आप लोग हमारे लिए क्या कर पाते हैं, जो हमने आपके लिए कर दिया ना वो आपके एग्ज़ाम में आपको पता चल जाएगा। और मैं भी देखना चाहूँगा कि क्योंकि ऊपर वाले ने कहा है कि कर्म करिए, फल ऊपर वाला देगा, तो कर्म तो हम कर रहे हैं और देखते हैं 2021 के लिए आप कितना हमारे साथ हैं, कितना आप हमें सपोर्ट करते हैं, हमारी टीम को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। वो बस कुछ ही दिनों में पता चल जाएगा, ठीक है। तो विद्युत धारा एक सदिश, अदिश, ए और बी दोनों और नन। तो क्वेश्चन नंबर 15 करेक्ट आंसर अदिश राशि होगा जी, बिल्कुल नोट कर लीजिए। विद्युत धारा एक अदिश राशि, स्केलर वेक्टर आपने पढ़ा होगा ट्वेल्थ इलेवन में डायमेंशन की the dimension of a physical quantity और is the fundamental unit of mass length and time, इस तरह से आपने पढ़ाया पढ़ा होगा, ठीक है। तो किसी चालक का विद्युत प्रतिरोधकता निर्भर करता है। आज मैं आपको एक स्टूडेंट की कहानी बताऊंगा इस LIVE TEST में। 20 क्वेश्चन होने दीजिए। आ, मैं जिस क्लास में पढ़ाता हूँ, मतलब बच्चों को ट्वेल्थ का क्लास हो, एसएससी का हो, तो वहाँ पर एक हमारे स्टूडेंट थे जिनका नाम था सतीश, ठीक है। आज हम उनकी कहानी बताएंगे, ज़्यादा नहीं, 15 से 20 सेकंड लेंगे। पहले 20 क्वेश्चन होने दीजिए या इस क्वेश्चन के बाद बताते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 16 का जो कहना है कि किसी चालक, 16 17 बताने दीजिए, 17 के बाद उस कहानी को करते हैं, ठीक है। किसी चालक का विद्युत प्रतिरोध निर्भर करता है किस पे, आंसर दीजिए। और वो कहानी सुनना है तो बिल्कुल इस वीडियो में लगे रहिए, ठीक है। इस क्वेश्चन के बाद सत्रह क्वेश्चन, सत्रह नंबर क्वेश्चन होने दीजिए, उसके बाद उस कहानी को हम बताते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 16, किसी चालक का विद्युत प्रतिरोधकता निर्भर करता है। तो किसी चालक का विद्युत प्रतिरोधकता जो निर्भर करेगा किस पे, ए बी सी डी, लंबाई पे, अनुप्रस्थ काट के, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पे, पदार्थ की प्रकृति पे, या none of these. Question number 16 चार विकल्प। तो क्वेश्चन नंबर 16 का जो विकल्प होगा आंसर, वो सही आंसर होगा। जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा। किसी चालक का विद्युत प्रतिरोधकता निर्भर करता है, तो हम आंसर बताएं। बिल्कुल स्टूडेंट भी सही सही आंसर दे रहे हैं, कहना है कि सर सी आंसर होगा, पदार्थ की प्रकृति पर, और बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है, 70। और इस क्वेश्चन के बाद हम उस कहानी को रिपीट करेंगे। मिश्र धातु तथा धातु में से किसका प्रतिरोध ताप अधिक होता है, ये वीवीआई। मिश्र धातु तथा धातु में किसका प्रतिरोध ताप अधिक होता है, मिश्र धातु तथा धातु में से किसका प्रतिरोध ताप अधिक होता है, धातु का, मिश्र धातु का, या दोनों का, या नन, कोई एक ही ना होगा जी, दोनों तो नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से। हाँ, तो मिश्र धातु है तो I think resistant जो होगा ना, किसका होगा, आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही सही आंसर आ रहा है। आ, हाँ बिल्कुल 17 नंबर का ही आंसर होगा, धातु का होगा जी, बिल्कुल मेटल। और ये 18 नंबर क्वेश्चन, उसके बाद उस कहानी को हम अभी तुरंत बताने वाले हैं कि चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि जो निर्दिष्ट करती है। सबको पता है कि चुंबकीय द्विध्रुव जो है वो कौन से दिशा को निर्दिष्ट करेगी, उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर, यही एक छोटा सा डाउट है, जल्दी से बताइएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है, स्केलर अदिश सॉरी वेक्टर, ठीक है। तो आपको बताना है कि वह निर्दिष्ट करेगी, सबको पता है कि दक्षिण से उत्तर ध्रुव की ओर। हाँ, तो एक, एक हमारे स्टूडेंट थे, आंसर हो गया अठारह का ये, जिनका नाम था सतीश, ठीक है। तो हमारे क्लासेस में वो पढ़ते थे, एसएससी की जब मैं क्लासेस जिसमें लेता हूँ एसएससी का, तो उसमें सतीश था, वो लगभग में बेचारा चौदह से पंद्रह किलोमीटर रोज़ जो है वो बस के द्वारा ट्रैवल करके आ, हमारे शहर में पढ़ने आता था, हमारे इंस्टीट्यूट में। काफ़ी सीधा साधा नादान सा बालक था। मैंने पूछा सतीश यार तुम इतना दूर से आते हो पढ़ने, क्वेश्चन समझ में आता है? मतलब थोड़ा वो वीक था पढ़ने में, इसलिए मैंने उसे पूछा, गांव का बच्चा था, मैंने पूछा कि तुम्हें समझ में आता है? तो उसने क्या जवाब दिया, उसने बोला सर समझ में तो बिल्कुल आता है। उसने थोड़ी कॉमेडी करके बोली, अब सच था, सच्चाई होगा आई थिंक मेरे हिसाब से। उसने बोला सर समझ में तो बिल्कुल आता है, लेकिन हम लोग सर पंद्रह, मतलब उसने देहाती भाषा में बोला बिल्कुल कि हम पंद्रह किलोमीटर से आते हैं तो समझ में तो बिल्कुल आता है, लेकिन जब बस पे चढ़ते हैं ना तो वो जो बस जो हिलता डुलता है ना, तो जितना कुछ यहाँ से समझ के जाते हैं वो बस पे चढ़ने के बाद सब भूल जाते हैं। मतलब वो जो बस जो हिलता है ना इधर उधर, तो हिलने के साथ साथ दिमाग में सब कुछ निकल जाता है, ठीक है। फिर आते हैं, फिर सीखते हैं, फिर बस पे चढ़ते हैं, फिर हिलता डुलता है, फिर निकल जाता है, ठीक है। तो वो बातें जो है <laughs> काफ़ी अच्छा है, आई थिंक आपको अच्छा लगा होगा। <laughs> एज ए कॉमेडी मैंने इस चीज़ को आपके सामने रखा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, परमाणु के नाभिक में सामान्यतः कौन से मूलकण होते हैं? परमाणु के नाभिक, वो सतीश आप मत बन जाना, ठीक है, अंदर जाना चाहिए माइंड में। परमाणु के नाभिक में सामान्यतः कौन से मूलकण होते हैं? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ए और B, none of these. Question number nineteen, correct answer जल्दी से बताइएगा। नाइनटीन का क्या आंसर होगा जी? उन्नीस का तो हमने ए, अठारह का तो हमने ए बोल दिया, उन्नीस का क्या आंसर होगा? परमाणु के नाभिक में सामान्यतः कौन से मूलकण होते हैं? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ए और बी दोनों और none of these. Question number nineteen, तो हम कहना चाहेंगे क्योंकि सबको पता है, हम क्या कहेंगे आपको भी पता है, क्योंकि आंसर जो जिस गति से आंसर आ रहा है ना, वो आंसर की गति बता रहा है कि परमाणु के नाभिक में सामान्यतः प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होते हैं, ठीक है। तो परमाणु के नाभिक में सामान्यतः कौन-कौन से मूलकण होते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों, यानी ए प्लस बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। और अब हम लोग ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन की ओर आते हैं कि न्यूक्लियर बल की प्रकृति कैसी होती है, विद्युतीय, चुंबकीय, गुरुत्वीय, नन ऑफ these. बहुत अच्छा सवाल है, आ, ये वीवीआई मानिए इस क्वेश्चन के लिए। न्यूक्लियर बल की प्रकृति है विद्युतीय, चुंबकीय, गुरुत्वीय या none of these. Question number twenty correct answer क्या होगा जी? न्यूक्लियर बल की प्रकृति क्या है? विद्युतीय, चुंबकीय, गुरुत्वीय या none of these. Question number twenty बहुत अच्छा सवाल है ये, न्यूक्लियर बल की प्रकृति। तो जो करेक्ट आंसर होगा ना न्यूक्लियर बल की प्रकृति की, वो आपका होगा जी जी बिल्कुल, ये जो आंसर होगा नन ऑफ these, ठीक है, ना विद्युतीय होना चाहिए, ना चुंबकीय होना चाहिए, ना गुरुत्वीय, तो न्यूक्लियर है ना, इसके अंदर एक अलग सा फोर्स होता है आई थिंक मेरे हिसाब से, ठीक है। इस चीज़ को हमने अच्छे से डेरिवेट किया था क्वेश्चन में, बुक सॉल्यूशन में। तो जो करेक्ट आंसर होगा ट्वेंटी का जो होगा न्यूक्लियर बल की प्रकृति जो होती है वो हमारा करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, नन ऑफ these. और अब हम लोग ट्वेंटी वन पर आते हैं, ठीक है। ट्वेंटी वन नंबर जो क्वेश्चन है कि ओ आर गेट के लिए बूलीय व्यंजक क्या होगा, ये तो सबको पता है और ज़्यादा समय लेंगे भी नहीं हम लोग, ठीक है। N O R gate, N A N D gate, N O T gate, यहाँ पर ओ आर गेट के लिए बूलीय व्यंजक होता है। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का चार विकल्प आपके फ़ोन के स्क्रीन पे रखा हुआ है। ओ आर गेट के लिए बूलीय व्यंजक होता है, तो हम कहेंगे कि ओ आर गेट के लिए बूलीय व्यंजक क्या होगा, जल्दी से आंसर दीजिए। बिल्कुल समय बहुत कम है, बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ पढ़ना है। ओ आर गेट के लिए बूलीय व्यंजक क्या होगा, बहुत अच्छा सवाल है, जल्दी से बता दीजिए, बहुत अच्छा सवाल है। चलिए इसका आंसर बताएँ। तो ओ आर गेट के लिए जो बूलीय व्यंजक होगा वो इक्कीस का ए आंसर होगा जी, A plus B is equal to by, इक्कीस का ए हमारा करेक्ट आंसर होगा। और बाईस नंबर क्वेश्चन आपके फोन के स्क्रीन पे हमने तुरंत रख दिया कि बीटा किरणें तेजी से चलने वाली क्या है, फोटोन है, न्यूट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है, नन ऑफ these. Beta किरणें तेजी से चलने वाले प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है या नन ऑफ these, कुछ नहीं होगा। तो जो करेक्ट आंसर है बीटा किरणें तेजी से चलने वाले क्या है, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा, समय बिल्कुल कम है, बहुत कुछ करना है हमें, कम समय में बहुत कुछ करना है। तो बीटा किरणें तेजी से चलने वाले इलेक्ट्रॉन है, नोट करिएगा कॉपी में अपना कि बीटा किरणें तेजी से चलने वाले क्या हैं स्टूडेंट, इलेक्ट्रॉन है। बहुत अच्छा सवाल है ये आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित में किसे महत्तम वेदन क्षमता, किसमें जो है वो महत्तम वेदन क्षमता है। और जैसे ही ये क्वेश्चन हमने स्क्रीन पे रखा, देखो जी आंसर आ रहा है, एक्स किरणें, कैथोड किरणें, अल्फा किरणें और गामा किरणें, जल्दी से बताइएगा। और जैसे ही हमने रखा तेईस का आंसर इस तरह से आ रहा है जी, D D D D D, यानी हमारा जो आंसर होगा कि किसकी वेदन क्षमता अधिक होती है, सबको पता है गामा किरणों की वेदन क्षमता सर्वाधिक होती है, यानी तेईस का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा डी होगा। बिल्कुल इसमें हम समय देंगे ही नहीं क्योंकि ये नॉर्मल क्वेश्चन है, सबको पता है कि किसकी वेदन क्षमता अधिक। और क्वेश्चन नंबर चौबीस फोन के स्क्रीन पर हमने रख भी दिया, क्वेश्चन नंबर चौबीस हमने फोन के स्क्रीन पर रख भी दिया। आ, सवाल कह रहा है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या आ, में प्रकाश को माना जाता था क्या, इसकी भी इसका भी आंसर शुरू हो गया जी। चौबीस जैसे ही हमने रखा आंसर आना शुरू हो गया कि प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या में प्रकाश को एक क्या माना जाता था, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या में प्रकाश को माना जाता था। बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं आप लोग, बिल्कुल सही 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 दिशा की ओर जा रहे हो कि प्रकाश विद्युत प्रभाव में प्रकाश को कण माना जाता था। बिल्कुल, प्रकाश विद्युत प्रभाव में प्रकाश को क्या माना जाता था? कण माना जाता था। बिल्कुल नोट ही कर लीजिए, रुकिए बिल्कुल मत हमारे लिए, ठीक है। चलिए, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या में प्रकाश को कण माना जाता था। और क्वेश्चन नंबर 25 पर बिल्कुल चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 25 की ध्रुवण कोण की स्पर्श जया पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर है, यह कहलाता है। ध्रुवण कोण की स्पर्श जया पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर है, यह कहलाता है। मेलस का नियम, ब्रूस्टर लॉ, ब्रैग का नियम, कॉम्पटन का नियम। जल्दी से बताइएगा क्वेश्चन नंबर 25, चार विकल्प और फटाक से आंसर बताइएगा। ध्रुवण कोण के स्पर्श जया पदार्थ के, ये इंपॉर्टेंट है जी, ठीक है। वीवीआई तो नहीं पर हम इसको इंपॉर्टेंट मानेंगे, ठीक है। जल्दी से बताइएगा, ये इंपॉर्टेंट हमने करा इस क्वेश्चन को कि ध्रुवण कोण के स्पर्श जया पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर है, यह क्या कहलाएगा? तो हम कहेंगे 25 का जो आंसर होगा बी होगा जी, डी नहीं बी, सॉरी बी हमारा आंसर होगा, ब्रूस्टर का नियम, ठीक है। आंसर क्या होगा? ब्रूस्टर का नियम। और 26 तुरंत स्क्रीन पे हमने रख भी दिया, रुकेंगे बिल्कुल नहीं, ठीक है। किसी इलेक्ट्रॉन के आवेश का मान क्या होता है? इलेक्ट्रॉन के आवेश का जो मान होगा वो क्या होगा? A B C D, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, two into ten to the power minus twenty one coulomb, one point six into ten to the power minus nine coulomb या one point six into ten to the power minus eleven coulomb. और क्वेश्चन नंबर छब्बीस, चार विकल्प फोन के स्क्रीन पे दिख रहा है, चयन करिए क्या होगा आंसर। छब्बीस का जो आंसर होगा ए नंबर आंसर होगा one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. इसका आंसर मैंने तुरंत इसलिए दे दिया क्योंकि काफ़ी कम बच्चे इसका आंसर दे रहे थे। फोटोन की ऊर्जा का सही संबंध बताइए क्या, बहुत अच्छा सवाल है। 26 का क्या आंसर होगा? ये तो सी तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि फोटोन की ऊर्जा का सही संबंध E is equal to M C square नहीं हो, क्योंकि ये अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था E is equal to M C square, तो सी को इग्नोर करके चलिए बताइए 27 नंबर क्या होगा? 26 हो गया ना, 26 का ए होगा, 27 का क्या आंसर होगा? सी को तो इग्नोर ही कर दिया हमने क्योंकि सी ये तो अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था E is equal to M C square, और ये फोटोन की ऊर्जा का रिलेशन पूछ रहा है जी। चलिए इसका आंसर जो होगा वो 27 का हमारा डी आंसर होगा, डी है ए और बी, यानी ये बी होगा और ये बी होगा, तो ये ए और बी हो रहा है, यानी आंसर हमारा क्या होगा, डी होगा, करेक्ट आंसर। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, बिल्कुल कह रहा है कि हाइड्रोजन को लाइमन श्रेणी की प्रथम रेखा का तरंगदैर्ध्य है। हाइड्रोजन को लाइमन श्रेणी की प्रथम रेखा का, का तरंगदैर्ध्य कितना? 912 एंगस्ट्रम है, 1125 है, 1215 है, ग्यारह सौ बावन होगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन जल्दी से बताइएगा। हाइड्रोजन की लाइमन श्रेणी की प्रथम रेखा का तरंगदैर्ध्य है कितना है जी? अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन का क्या आंसर होगा? नौ सौ बारह एंगस्ट्रम, ग्यारह सौ पच्चीस एंगस्ट्रम, बारह सौ पंद्रह एंगस्ट्रम, ग्यारह सौ बावन एंगस्ट्रम, ठीक है। A B C D question number अट्ठाईस का क्या आंसर होगा? चलिए अट्ठाईस का जो करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा, बारह सौ पंद्रह एंगस्ट्रम। और इस LIVE TEST के ख़त्म होने के बाद, ठीक है, एक दस मिनट का एक मोटिवेशनल, आई मीन दस मिनट का एक वीडियो हमने ऐड किया है इसमें, ठीक है, मतलब तुरंत हम प्ले कर देंगे उसको, जिसमें हम आपको बताएँगे कि 2021 की तैयारी आप कैसे करेंगे। आप नहीं, आपके अगली पीढ़ी, आपके भाई बहन मित्र जो भी हैं, वो अगर 2021 की तैयारी करना चाहते हैं तो वो किस तरह से आज ही हमारे कोर्स को किस तरह से JOIN करेंगे, जहाँ पे आपको एक एक लेसन फ्री रहेगा, एक लेसन फिजिक्स, एक लेसन, एक लेसन केमिस्ट्री, एक लेसन बायो और एक लेसन मैथ, ठीक है। Objective, long, short, book solution सब फ्री रहेगा एक एक लेसन। और अगर उसके साथ आगे की ओर आप पढ़ाई करना चाहते हैं तो जैसे ही बाई नाउ पर क्लिक करेंगे और कोर्स को परचेज करेंगे ना, तो टोटल ऑटोमेटिकली, अभी नहीं दिखेगा, अभी आपको एक एक लेसन दिखेगा, जैसे ही परचेज करिएगा ना टोटल पूरा कोर्स खुल जाएगा और एक साल का ड्यूरेशन रहेगा, आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। और उसमें मैंने एक वीडियो भी बनाया, उस वीडियो में प्ले करके देखिएगा कि उस कोर्स में हम क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या फैकल्टीज़ प्रोवाइड करने वाले हैं। तो इस वीडियो के, आई मीन इस टेस्ट के बाद वो वीडियो प्ले होगा, हमने अभी तुरंत हम उसमें उसको प्ले कर देंगे, ठीक है। तो बिल्कुल आप उसको जो है कहीं छोड़कर मत जाइएगा, उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, ठीक है। अगर आपके कोई भाई बहन मित्र जो अगले साल बोर्ड का एग्ज़ाम देना वा-, देने वाले हैं बीस इक्कीस में, और टेंथ के लिए भी हम ला रहे हैं वहाँ पर कोर्स, ठीक है, उनको भी ऐड करेंगे। फिलहाल उनतीस नंबर क्वेश्चन, प्रकाश तरंगों की प्रकृति समान होती है कैथोड किरणों के, बीटा किरणों के, गामा किरणों के या अल्फा किरणों के? जल्दी से बताइएगा क्वेश्चन नंबर उनतीस। तो टेस्ट के बाद कहीं मत जाइएगा प्लीज़, एक छोटा सा अनुरोध, अनुरोध है कि आप हमारी बात को जरूर मानेंगे। तो जो उनतीस का आंसर होगा वो सी होगा, गामा किरणें, ठीक है। और तीस नंबर क्वेश्चन कि एक ए एम यू बहुत बार पूछा जा चुका है, जब सीधे आंसर ही बताएँगे। एक एम, एक ए एम यू के तुल्य ऊर्जा है, तो हम कहेंगे इसका आंसर होगा थर्टी का जो आंसर होगा डी होगा, नौ सौ इकतीस मेगावाट। और उस वीडियो को हम तुरंत प्ले कर रहे हैं, ठीक है, प्लीज़ उसको देखिएगा। अगर आपका भाई बहन या कोई भी आ, दो हज़ार इक्कीस में बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाले हैं, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ। उससे क्या होगा ना, देखिए ऐप से पढ़ने से क्या होगा, जैसे हम लोग पीडीएफ तो दो हज़ार इक्कीस के लिए देंगे, नया पीडीएफ मैंने बना दिया है, अगर 2021 के लिए पीडीएफ डाउनलोड करना है लेसन वन का, आई मीन देखना है, तो इस इस वीडियो को तुरंत देखते रहिए, ठीक है। उससे क्या होगा ना, एक साल के लिए आप पढ़िएगा ना पीडीएफ, जैसे बच, इस बार आप लोग को दिक्कत हुआ होगा ना, आपने पीडीएफ मांगा सर पीडीएफ डिलीट हो गया, फिर से व्हाट्सएप पर भेज दीजिए, वो सब दिक्कत अगला साल नहीं होगा। वो क्या होगा ना, पीडीएफ ऑटोमेटिकली वहाँ डाउनलोड रहता है, मतलब आप जाइए और खोलिए, जैसे ही आपने पेमेंट करिएगा टोटल लेसन का पीडीएफ खुल जाएगा। साथ साथ वीडियो लेक्चर भी देंगे, इसलिए हमने फीस थोड़ा बढ़ाया है, पर इसका रूल रीज़न समझिए कि वीडियो और पीडीएफ दोनों साथ में रहेगा ऐप पे, ठीक है। यानी एक साल में ये उस कोर्स को के द्वारा एक साल पूरा पढ़ सकते हैं और गारंटी के साथ LIVE TEST भी हम उसके उस उसमें जो है ना हम LIVE TEST भी लेकर आएंगे आपके लिए। Okay, bye bye, take care. जल्दी से देख लीजिए क्या है उसमें फैकल्टीज़। चलिए, तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप 2021 की पूरी तैयारी करना चाहते हैं तो Dream Classes के थ्रू उनके द्वारा बनाए गए प्ले स्टोर पे जो लर्निंग ऐप है उसके थ्रू आप किस तरह से 2021 के लिए COMPLETE COURSE की तैयारी करेंगे और किस तरह से आप हमारे जो हमने कोर्स लॉन्च किया है 2021 के लिए, जिसमें हम आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ चार सब्जेक्ट का एक साल का COMPLETE COURSE पढ़ाने वाले हैं, आप उस कोर्स को किस तरह से JOIN करेंगे। आ, दो मिनट में हम आपको अच्छे से समझा देंगे। जैसा कि हर एक के फ़ोन में एक प्ले स्टोर होता है, आप इस प्ले स्टोर पे क्लिक करिएगा, ठीक है। प्ले स्टोर में सिंपल वे में आपको सर्च करना है Dream Classes, जैसा कि मैंने ऑलरेडी सर्च कर रखा है। यहाँ पे आपको लिखना है Dream Classes, ठीक है। अब Dream Classes आपने सर्च कर दिया, अब इस पर क्लिक करेंगे। Dream Classes सर्च करिएगा ना, नहीं, नहीं तो फिर मैं पहले सर्च ही कर देता हूँ, ज़्यादा समझ में आएगा आप लोगों को। Dream Classes, ठीक है, ये हमने सर्च कर दिया। इस पर सर्च पे बटन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। एक चैनल है Dream Classes का ब्राउन कलर का, ठीक है। अगर आपको बैक आ जाए, ठीक है, इस तरह का मतलब अगर खुले, फिर से हम सर्च करते हैं, ठीक है, Dream Classes एक नॉर्मल सा सर्च करेंगे और ये इस तरह का ऐप आएगा। आपको इसको क्या करना है ना, डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद ओपन का ऑप्शन आएगा। एक्चुअली मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है इसलिए मुझे ओपन का ऑप्शन आ रहा है। आप डाउनलोड करिएगा तो देखिए क्या क्या चीज़ें, किन किन प्रक्रियाओं से आपको गुजरना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद आपको जो है एक जीमेल आईडी पूछेगा, आपका नाम पूछेगा, आपका एक फ़ोन नंबर पूछेगा। उस फ़ोन नंबर को देने के बाद एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, चार अंक की वो ओटीपी होगी जो आपको फ़ोन में देना है। आपके उसी फ़ोन पे वो ओटीपी आएगा जो फो, जो फ़ोन नंबर आप यहाँ पर देंगे। सब कुछ हो जाने के बाद ओपन का सिंपल ऑप्शन आएगा, ठीक है। इस तरह का इंटरफेस खुलेगा और ये ऐप कुछ ही सेकेंड में खुल जाएगा। खुलने के बाद जो है ना, आप नीचे यहाँ देखिए चार टॉपिक है, मैं आपको फ्री वाला बताता हूँ। और 2020-21 में अगर आप बोर्ड का तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल किस तरह से आप इस कोर्स को JOIN करेंगे। अभी इसका फीस मैंने बिल्कुल कम रखा है। पहले हम फ्री मटेरियल पे आते हैं, पहले बैचेस पे क्लिक करिए, व्यू फ्री स्टडी मटेरियल, और उसके बाद आप लोग वीडियोज़ पे क्लिक करिए। देखिए ट्वेल्थ COMPLETE COURSE, इसमें वीडियोज़ वगैरह सारा फ्री रहेगा। मैथ अरिथमेटिक फ्री है, ये बैंक एसएससी रेलवे के लिए, रीजनिंग बैंक एसएससी रेलवे जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है सबके लिए फ्री है। आप इस पर खोल कर जो है एक एक टॉपिक पढ़ सकते हैं, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, मैथ, फिजिक्स सभी की तैयारी कर सकते हैं। ये फ्री है बिल्कुल, ठीक है। यहाँ पर हो गया।
अब देखिए ये तो टाइम टेबल है, इस पर नहीं, आपको इस पर क्लिक करना है। ये जो न्यू लिखा हुआ है ना, स्टोर लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक करिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर चैट करने का भी तरीका है, आप हमसे चैट कर सकते हो, कोई भी बात हो आप इस चैट पे क्लिक करके आप लिख दीजिए कि सर हमें ये दिक्कत आ रही है, वो दिक्कत आ रही है, ठीक है। फिलहाल हम स्टोर पे क्लिक करेंगे। स्टोर में भी मैंने बहुत सारे कोर्सेज, देखिए ये जो है ना, ये दो स्पेशली 2021 के लिए जो अगला साल एग्जाम होने वाला है, फीस देख लीजिए, फीस सॉरी मैं बैक आता हूँ, फीस इसका जो है बहुत कम फीस मैंने रखा है, ट्रिपल नाइन यानी नौ सौ निन्यानवे रुपये। हालांकि इसका फीस अभी दो हज़ार है, अभी ये ऑफर में पचास परसेंट ऑफ चल रहा है, ठीक है। आप इसको परचेज कर सकते हैं। किस तरह से परचेज करेंगे मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। फिलहाल अभी देखिए कि ये सभी कोर्सेज जो मैंने आपके लिए फ्री लेकर आए, हम आपके लिए फ्री लेकर आए हैं। OBJECTIVE आप फ्री में देख सकते हो Dream Classes का, हालांकि इतना प्राइस लिखा हुआ है पर इस पर क्लिक नहीं करना है। आप इस पर जब क्लिक करिएगा ना, उसके साथ साथ आप वीडियोज़ पे जब आइएगा तो आपको सभी के फ्री OBJECTIVE के वीडियोज़ मिलेंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको, आपको कोई भी फीस देना नहीं पड़ेगा, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। इसके साथ साथ अब हम बैक आते हैं, हमें सीधे सीधे ये मॉडल सेट आपको फ्री है 2021 के लिए, 2020 के लिए। ऑल सब्जेक्ट का OBJECTIVE आपको कितना में, हंड्रेड रुपीज़ में ऑल सब्जेक्ट का फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ सबका आएगा। फिलहाल हम इस पर डिस्कस करेंगे, मैं इस पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ क्योंकि ये 2021 के लिए इसकी खासियत ये है, ठीक है। ये एक ट्वेल्थ का COMPLETE COURSE है, यहाँ लिखा हुआ है twelfth board exam all subject complete course by Rahul sir. Fees इसकी 2000 है, मैंने नाइनटी ट्रिपल नाइन नौ सौ निन्यानवे रखा है। अब इस नौ सौ निन्यानवे में आपको कितना पढ़ाएंगे इस पर भी डिस्कस करेंगे। ये देखिए COMPLETE COURSE है, ड्यूरेशन वन ईयर यानी एक साल तक ना आपको इस कोर्स में हम आपको पीडीएफ देने वाले हैं, साथ में साथ लेक्चर भी देने वाले हैं, ठीक है। मतलब वीडियो का कंटेंट प्रोवाइड करेंगे एक एक टॉपिक का, ठीक है। अब देखिए इसकी फीस एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे हमने रखा, पच्चीस रुपये आपको जीएसटी लगेगा। आप इस पर क्लिक करिएगा वीडियोस पे, देखिए वीडियोस आ गया, डेमो के लिए आ गया, ठीक है। और साथ साथ 2021 के लिए अलग से मैंने पीडीएफ तैयार किया। जैसे मानकर चलिए कि आपको ये कोर्स परचेज करना है तो इसके कुछ टॉपिक्स को देखना है कि क्या है इस कोर्स में, क्या खासियत है। तो अभी बिल्कुल नया नया हमने लॉन्च ही किया है। आपको 15 फरवरी तक इसकी फीस जो है वो नौ सौ निन्यानवे है। 15 फरवरी के बाद इसकी फीस बढ़कर सीधे सीधे 2000 हो जाएगी। देख लीजिए यहाँ पर दिख रहा है ना, नौ सौ निन्यानवे, उसके बाद 2000 हो जाएगा ये स्टोर पर आने के बाद। तो अब हम इस पर क्लिक करते हैं कि सच में क्या होने वाला है। तो देखिए वीडियोज़, ये डेमो है, बिल्कुल फ्री है। आप इसको इस डेमो पे क्लिक करिएगा, इस वीडियो को आप अच्छे से देख सकते हैं कि इस कोर्स के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें हम प्रोवाइड करने वाले हैं। दस मिनट की ये वीडियो है, बिल्कुल आप इसको देखिए। उसके साथ साथ हम लोग बैक आते हैं। अब हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, हमको जो भी कंटेंट मिलेगा वो आपको यहाँ पे मिलेगा। ये जो फाइल्स लिखा हुआ है ना, फिलहाल हमने फिजिक्स का फ्री कंटेंट डाला, एक एक चैप्टर सबका फ्री यहाँ मिलेगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ, चारों का एक एक लेसन, बुक का सॉल्यूशन, OBJECTIVE, न्यूमेरिकल, सब एक एक लेसन फ्री मिलेगा। तो फिलहाल हमने आज फिजिक्स का डाला, एक एक कर करके एक ही एक से दो दिनों में सब डाल देंगे। ये तो डेमो, डेमो है, बिल्कुल फ्री है।
ट्वेल्थ फिजिक्स पे क्लिक करते हैं, देखिए इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, ट्वेल्थ फिजिक्स ऑल पीडीएफ, ये मैं दो से तीन दिनों में डाल दूंगा सारा, ठीक है। आप जैसे ही कोर्स परचेज करिएगा ना, आपको एक एक फाइल खुल जाएगा, ठीक है, ऑटोमेटिकली। आपने यहाँ पे आपको पेमेंट करना है, ठीक है। आप जैसे इस पर क्लिक करिएगा, फिलहाल हम देख लेते हैं कि खोलने के बाद क्या खुलता है ट्वेल्थ फिजिक्स में। ये हमने क्लिक किया, ऑल पीडीएफ पर हमने क्लिक किया, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का हमने फ्री रखा है इसलिए ये आपको शो कर रहा है, बाकी फ्री नहीं है इसलिए हम आपको शो नहीं कर रहा है। जैसे ही पेमेंट करिएगा आपको सारा शो कर जाएगा। ये देखिए इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, स्थिर वैद्युतिकी, ये खुल रहा है इंटरफेस, कुछ ही सेकंड में ये खुल जाएगा, ठीक है। पीडीएफ है, ये देखिए ये हमने लेसन वन का बनाया है, चार्ज एंड कूलम्स लॉ, ये आपका फ्री है, आप इसको यहाँ से देख सकते हैं किस तरह से ये दो हज़ार इक्कीस के लिए हमने किस तरह से ये आपको बनाया है, ये देखिए, ठीक है। बस ऊपर करते चलिए, ये आपको लेसन वन बिल्कुल फ्री है जी, लेसन वन आप अच्छे से पढ़ सकते हैं Dream Classes के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू। फिजिक्स का ये लेसन वन दिख रहा है, इसी तरह से केमिस्ट्री, बायो, मैथ, सभी सब्जेक्ट के लेसन वन का जो भी कंटेंट रहेगा वो बिल्कुल फ्री रहेगा। दिख रहा है ना कितना बिल्कुल कॉन्सेप्ट के साथ हमने ये पीडीएफ आपके लिए तैयार किया है। ये लेसन वन का पीडीएफ है, यहाँ देखिए लेसन वन खत्म हो गया, मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जो है ये आपका बिल्कुल फ्री है, अभी जाकर देख लीजिए। अगर आप 2021 में एग्जाम देंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, मैं जूम करता हूँ, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स स्थिर वैद्युतिकी, ये अभी मैंने फिजिक्स डाला है एक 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 से दो दिनों में, जैसे ही आप कोर्स कंप्लीट, आप इस कोर्स को JOIN करिएगा। फीस है, मैं मान रहा हूँ फीस है, फीस जो है ना एक हज़ार है, लेकिन आप समझो भी तो सही, एक हज़ार में हम आपको पढ़ा क्या रहे हैं, फिजिक्स कंप्लीट कर देंगे, पीडीएफ तो देंगे, इसी तरह का पीडीएफ रहेगा, ठीक है, यही पीडीएफ फाइल रहेगा, इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हो। पीडीएफ के साथ साथ एक एक टॉपिक का वीडियो हम फिर से बना के देंगे 2021 के लिए फिर से नया, ये 2020 का पीडीएफ नहीं है ना, ये देखिए ध्यान से, ये 2021 के लिए हमने फिर से स्पेशल पीडीएफ तैयार किया है, ठीक है। वो 20 वाला हमने हर साल हम पीडीएफ अपना चेंज करते हैं। ये देखिए किस तरह का लेवल दिख रहा है। अब सवाल आता है कि सर हमको इस कोर्स को परचेज करना है, बिल्कुल कोई बात नहीं, बहुत आसान तरीका है परचेज करने का। परचेज करने के बाद हम आपको दो तीन चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, अपना व्हाट्सअप नंबर देंगे साथ में, ठीक है। उसके साथ साथ हम आपको चैट की सुविधा देंगे कि आप हमसे लाइव चैट कर सकते हो। इस कोर्स में आप हम आप जो है LIVE TEST वगैरह सब दे सकते हैं, नोट्स वगैरह सब खरीद सकते हैं, मतलब सब आपको फ्री मिलेगा एक ही कोर्स में। नौ सौ निन्यानवे में दो हज़ार इक्कीस की पूरी तैयारी। इस पर क्लिक किया आपने, कर अगर आपका मन है कि नहीं सर अब मुझे ये कोर्स खरीदना है, परचेज करना है, यहाँ लिखा हुआ है बाय नाउ एक हज़ार पच्चीस रुपया, नौ सौ निन्यानवे हमारे तरफ से मतलब हम लेंगे, पच्चीस रुपया आपको जीएसटी लगेगा, goods and service tax GST, और ये एक साल तक रहेगा। एक साल के बीच में हम आपको कभी को, कोई फीस का डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है, मतलब फीस लगेगा ही नहीं लगेगा। PDF, model set, book solution, lecture, notes, objective, previous years question, numericals, सभी का कंप्लीट टॉपिक आपको बनाकर। अब देखिए इस पर हमने क्लिक किया, देखते हैं कैसे परचेज होता है। फिर से मैं बैक आ जाऊँ एक बार, मैं फिर से बैक आ जाता हूँ। यहाँ पे करना क्या है, कुछ नहीं, सिंपल है, आपको खरीदना है, इस पर क्लिक करिए।
खरीदने के बाद ये आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है, कुछ डिटेल्स वगैरह भी ले सकते हैं यहाँ पे व्हाट्सअप करके। कितना पे लग रहा है जी, कितना खर्च हो रहा है, नौ सौ निन्यानवे हमारा, पच्चीस रुपये आपको जीएसटी लगेगा जो भी हो। अब आपको कैसे पेमेंट करना है, कार्ड के थ्रू, नेट बैंकिंग, वॉलेट मतलब Paytm, PhonePe, Google Pay, UPI transaction. यहाँ देखिए यूपीआई ट्रांजैक्शन, गूगल पे कर सकते हैं, मतलब एक बार क्लिक करिएगा। अगर आपको बैंक ट्रांसफर करना है, कार्ड से करना है, अगर आपके पास सिर्फ एटीएम है, ठीक है, एटीएम कार्ड है, तो आप इस पर क्लिक करिए, ठीक है, कार्ड नंबर दीजिए, एक्सपायरी डेट दीजिए, होल्डर नेम दीजिए, सीसीडब्ल्यू दीजिए और बस ओके करिए, पेमेंट हो जाएगा। यहाँ पर लिखिए पे 125 पर क्लिक करिएगा, इतना फुल करने के बाद, और दो मिनट में पेमेंट डल, सारा कोर्स खुल जाएगा, एक साल तक पढ़ते रहिए। नेट बैंकिंग करिए, वॉलेट से भी कर सकते हैं, वॉलेट पे देखिए अमेजोन से करना है, फ़ोन पे से करना है, फ्री चार्ज करना है, ओला मनी से करना है, पे ऐप से करना है, जैसे आपको करना है करिए। और ये अभी जो फिलहाल हमने ये कोर्स लाया है वो बिल्कुल हिंदी माध्यम में रहेगा, ठीक है। इसके बाद हम आपको अंग्रेजी का भी COMPLETE COURSE लेकर आएंगे, मतलब इंग्लिश लैंग्वेज में। फिर हिंदी और इंग्लिश जो आपको हर एक बोर्ड में पूछा जाता है सौ सौ मार्क्स का, उसका भी एक COMPLETE COURSE लेकर आएंगे। फिलहाल आप इस कोर्स को अभी JOIN कर लीजिए। मैं क्लियर बोल देता हूँ कि पंद्रह फरवरी तक इसकी फीस नौ सौ निन्यानवे है, पंद्रह फरवरी के बाद इसकी फीस दो हज़ार हो जाएगी, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। ये दो हज़ार काट के नौ सौ निन्यानवे, पचास दशमलव एक प्रतिशत ऑफ है। ये ऑफर सिर्फ पंद्रह जनवरी तक है, सॉरी पंद्रह फरवरी तक है। पंद्रह फरवरी के बाद ये ऑफर खत्म हो जाएगा। आप इसी कोर्स के लिए दो हज़ार पेमेंट करना पड़ेगा, एक सब्जेक्ट के लिए पाँच सौ, क्योंकि चार सब्जेक्ट हम पढ़ाएंगे। मैंने ऑलरेडी दिखा दिया ना आपको पीडीएफ फाइल, इस तरह से रहेगा। ये एक है ना, ऐसे ऐसे हज़ारों कंसेप्ट हम आपको ऐसा प्रोवाइड करेंगे कि मतलब मज़ा आने वाला है इस पर बोर्ड के एग्जाम में। और ये बहुत अच्छा तरीका है, इससे क्या होगा, आपका पीडीएफ कभी डिलीट नहीं होगा। कहाँ से डिलीट होगा, ऐप पे ही डाल दिए, पीडीएफ डिलीट नहीं होगा। आपको हमको हमें फ़ोन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि सर पीडीएफ डिलीट हो गया, पीडीएफ इधर उधर खो गया, इधर उधर हो गया। अगर आपका फ़ोन खो भी जाता है तो कोई बात नहीं, सेम जीमेल आईडी से इस ऐप को फिर से डाउनलोड करिएगा, ठीक है, सेम जीमेल आईडी से इस ऐप को फिर से डाउनलोड करिएगा, आपका सारा कंटेंट फ्री हो जाएगा, मतलब दोबारा पेमेंट करने की जरूरत नहीं। तो आज ही आज आप इस कोर्स को बाय नाउ करिए और आज ही पेमेंट करिए, आज ही इस कोर्स को खरीदिए और 2021 के लिए टेंशन फ्री हो जाइए। एक साल तक हम आपको पूरी तैयारी करवाएंगे, ये हमारा वादा है। पैसा कितना लग रहा है देख लीजिए, जो रियलिटी है वो देख लीजिए। ये पंद्रह फरवरी तक, पंद्रह फरवरी ख़त्म, यही एक हज़ार पच्चीस जो हो जाएगा वो कन्वर्ट हो जाएगा दो हज़ार में, दो हज़ार कुछ रुपया लगेगा। तो आज के इस वीडियो के लिए फिलहाल इतना ही। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा और आज ही हमारे कोर्स के जो बच्चे 2021 में तैयारी करने वाले हैं, आज ही हमारे कोर्स को परचेज करेंगे। बाय बाय। ये मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग ना करके फ़ोन पे इसलिए बताया था कि बच्चों को ज़्यादा समझ में आ सके, ठीक है।